हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने YouTube channel self practice medinfo में। आज हम जानेंगे pregnancy में जब High BP हो जाती है तो उसमें कौन सी दवा सुरक्षित होती है, कौन सी दवा नुकसानदायक यानी हानिकारक होती है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं अनसेफ मेडिसिन इन pregnancy, यानी कि High BP होने पर, pregnancy में High BP होने पर जो अनसेफ मेडिसिन होती है उनके बारे में जानते हैं। जो ए सी ई इनहिबिटर की जो दवाएं होती हैं जैसे ramipril, lisinopril, enalapril and captopril, इस टाइप की जो दवा होती हैं ये भी एक घातक घातक रूप हो सकती हैं। एंड एंजियोटेंसिन रिसेप्टर ब्लॉकर, जैसे जो receptor blocker angiotensin receptor blocker होते हैं जैसे कि टेलमिसार्टन, लोसार्टन, वालसार्टन, ओल्मेसार्टन, इन प्रकार की दवा का अगर यूज किया जा रहा है तो risk of foetal damage and growth reduction पे हो सकता है, यानी कि बच्चे बच्चे का डेवलपमेंट में रुकावट आ सकती है। नेक्स्ट अनसेफ मेडिसिन है डाययूरेटिक मेडिसिन। जो डाययूरेटिक मेडिसिन होती है फ्रूसेमाइड होती हैं, हाइड्रोक्लोरोथियाजाइड होती हैं एंड स्पिनोल स्पिरोनोलैक्टोन होती हैं एंड कैलोरथाल एंड कैलोरथालियन टाइप की जो दवाएं होती हैं, ये इनके इन दवाओं का यूज होने पे बीपी तो कम हो जाएगी यानी रिड्यूस ब्लड प्रेशर हो जाएगा, लेकिन इसके साथ में साइड इफ़ेक्ट भी हो सकते हैं, जैसे कि increase risk of foetal wastage यानी फोर्टल वेस्टेज भी हो सकता है, कम हो सकता है एंड प्लेसेंटा इन्फेक्शन हो सकता है, जो प्लेसेंटा होता है उसमें इन्फेक्शन और मिसकैरेज भी हो सकता है और यहाँ तक कि स्टिल बर्थ भी देखा जा सकता है एंड यानी कि गर्भ में ही बच्चे की मौत भी हो सकती है। एंड नेक्स्ट अनसेफ मेडिसिन है नॉन सिलेक्टिव बीटा ब्लॉकर की जो दवाएं होती है ये भी अनसेफ मानी जाती हैं, जैसे कि प्रोप्रानोलोल एंड मेटोप्रोलोल एंड इस टाइप की अगर दवाओं का यूज किया जाता है तो कई इस तरह के साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे कि लो बर्थ वेट यानी कि बच्चे का वज़न कम हो सकता है, प्लेसेंटा साइज भी कम हो सकता है, ब्रैडीकार्डियल भी हो सकता है एंड हाइपोग्लाइसीमिया हो सकता है एंड अनसेफ दवाओं में भी सोडियम नाइट्रोप्रोसाइड भी नहीं दिया जा सकता है। अब हम जानेंगे safe medicine in pregnancy for high BP, यानी High BP होने पर भी सेफ मेडिसिन जो है डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब की जाती हैं, जो इस प्रकार हैं। फर्स्ट है निफेडिपिन, जो मार्केट में निकार्डिया रिटार्ड ट्वेंटी के नाम से अवेलेबल है जो एंड नेक्स्ट है लेबिटालोल, जो मार्केट में लेबलोल हंड्रेड के नाम से अवेलेबल है एंड हाइड्रा हाइड्रालाइजाइन जो मार्केट में हाइड्रोजोलिन के नाम से अवेलेबल है एंड मिथिलडोपा भी डॉक्टर द्वारा दी दी जाती है।
एंड जो मार्केट में अल्फा डोपा के नाम से अवेलेबल है। आशा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। Thank you.